नमस्कार, जयतु Bharat GST and Other Laws Discussion and Analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
अभी 10 नवंबर 2020 को सरकार ने नोटिफिकेशन नंबर 81 से लेकर 88 GST के अंदर इश्यू किए हैं। वो पढ़ते समय मेरे मन में कुछ जिज्ञासाएँ उत्पन्न हुई है, वह मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। आपके पास उनका समाधान हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिख सकते हैं। यह जो रूल 60 इंसर्ट किया है, यह रूल 60 इंसर्ट करते समय जो सब रूल 2 है उसमें लिखा है the details of invoice is furnished by an non resident taxable person. तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल जो लिखा है एन, ये नॉन रेसिडेंट पर्सन के आगे सही प्रतीत नहीं होता है, जबकि हम एनआरआई बोलते हैं तो आगे एन सही हो सकता है, लेकिन नॉन रेसिडेंट बोलते हैं तब यह सही प्रतीत नहीं होता है। इसी प्रकार जब रूल 59 इंसर्ट किया है उसमें एक प्रोविजन है इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी का। उसके बारे में लिखा है कि जो इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी है hereinafter in this notification referred to as the IFF। तो यह जो नोटिफिकेशन है 82 नंबर का, वह नोटिफिकेशन तो उसके बाद में अब रहेगा नहीं, क्योंकि ये जो रूल 59 है यह रूल्स का पार्ट बन जाएगा। तो क्या ये जो आईएफएफ है यह पूरे आगे के रूल्स में भी इसको आईएफएफ को इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी के रूप में पढ़ना है या केवल इस नोटिफिकेशन के लिए ही इसे पढ़ना है? मेरे हिसाब से यहाँ पर जो ये ब्रैकेट में लिखा है hereinafter in this notification refer to as the IFF, इसके बदले hereinafter in this rules refer to या in this in this chapter refer to as IFF ऐसा होना चाहिए था। उसके आगे जो लिखा है कि duly authenticated in the manner prescribed under rule 6 from the first day of the month succeeding such month till the 13th day of the said month. अब यहाँ पर कौन सा मंथ की बात कर रहे हैं यह समझना भी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है। From the First day of the month succeeding such month till the thirteenth day of said month. तो यहाँ पर ये पिछला महीने कौन से रिफर कर रहा है और नेक्स्ट मंथ कौन सा रिफर करना, कर रहा है, वह जानना भी सच मंथ और सेड मंथ इसके अंदर बहुत आवश्यक है। तो जो first day of the month succeeding such month, पिछले महीने के बाद का जो महीना है उसकी पहली तारीख से लेकर तेरह तारीख तक ये आईएफएफ इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी का उपयोग करना है। Rule 61 GSTR 3B form file करने के लिए है। उस रूल के अंदर अभी सब रूल 6 को ऐड कर दिया गया है और इसमें कोई डेट नहीं लिखी है, तो ये सब रूल 6 जो है वह तुरंत प्रभाव से लागू हो जाएगा। इसके अनुसार जो नॉर्मल टैक्स पेयर हैं जिनका टर्नओवर 5 करोड़ रुपए से ज्यादा है, उनको फॉर्म GSTR 3B 20 तारीख तक भरना है, अगले महीने की 20 तारीख तक भरना है। और जिन करदाताओं का turnover up to 5 crore rupees है, वो कुछ राज्यों के करदाताओं को अक्टूबर से मार्च महीने के लिए डेट फिक्स कर दी गई है, twenty second day of the next month, और बाकी के जो राज्य हैं उनके लिए 24 तारीख नक्की की गई है। तो मेरा यहाँ पर आपका ध्यान आकृष्ट करता हूँ, अक्टूबर 2020 से मार्च 2021 तक के लिए यह 5 करोड़ रुपए से कम के टर्नओवर के करदाताओं का डेट नक्की किया है। अब ये जो रूल 61 है, ये पूरा रूल 61 को ही 1 जनवरी 2021 से पूरे रूल 61 को ही सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा, ऐसा प्रस्ताव है। और इसके अंदर जो बताया गया है कि जो नॉर्मल टैक्स पेयर हैं उनको, जिनका 5 करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर है, उनको 20 तारीख तक रिटर्न फाइल करना है। और जो कुछ राज्य हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, उनके करदाताओं को 22 तारीख तक और बाकी के जो अन्य राज्य हैं वहां के करदाताओं को 24 तारीख तक। तो जब 1 जनवरी से ये इस प्रकार का पूरा रूल 61 चेंज कर दिया जाएगा और जिसमें 22 तारीख, 24 तारीख 5 करोड़ से कम के करदाता के लिए और 5 करोड़ से ज्यादा के टर्नओवर के करदाता के लिए 20 तारीख है, तो अभी सब रूल 6 में मार्च तक की डेट प्रिस्क्राइब करने का क्या औचित्य है, यह जिज्ञासा मेरे मन में है। इसके बारे में आप कमेंट्स करके बता सकते हैं।
Sabka Vishwas scheme वैसे तो अब खत्म हो चुकी है, लेकिन Union Territories of Jammu and Kashmir और Union Territory of Ladakh उसके लिए सरकार ने विशेष छूटछाट दी है। सरकार ने Sabka Vishwas Legacy Dispute Resolution Scheme 2019 Removal of Difficulties Order 2020 issue किया है। यह केवल Union Territory of Jammu and Kashmir और Union Territory of Ladakh के लिए ही लागू है। वहां के जो करदाता हैं वह इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं। 31 दिसंबर 2020 तक वे डिक्लेरेशन फाइल करके इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं। बाकी की जो अन्य डेट्स हैं, SVLDRS 2 कब तक इश्यू करना है, 3 कब तक इश्यू करना है, पेमेंट कौन सी डेट तक करना है और फाइनल उसका सर्टिफिकेट कब तक इश्यू किया जाना है, वो सब डेट भी इसमें एक्सटेंड की हुई है। लेकिन यह बहुत ही अच्छी स्कीम केंद्र सरकार द्वारा दी हुई है और इसका लाभ जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की यूनियन टेरिटरीज के करदाताओं को लेना चाहिए। देश के कुछ हिस्सों में, खास करके गुजरात के अंदर, आज से विक्रम संवत 2077 की शुरुआत हो रही है। हम नए साल का स्वागत करते हैं।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।